Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation recruitment 2022 के ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में और इसके फुल नोटिफिकेशन के बारे में। सो, दोस्तों यहाँ पर आपका डीआरडीओ यानी कि रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की तरफ से आपके यहाँ पर न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है, जो कि डायरेक्टली आपके यहाँ पर निकल कर आ रही है असिस्टेंट के लिए और टेक्नीशियन के लिए। तो अगर आप इस वैकेंसी को लेकर इंटरेस्टेड रखते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, एलिजिबल हैं, तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके जो भी आपका ऑनलाइन फॉर्म है आप उसे फिल कर पाएंगे। इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आप इस फॉर्म के लिए अप्लीकेबल हो तो दोस्तों जो भी आपका नोटिफिकेशन है आपको अच्छे से चेकआउट करना है, उसके बाद ही आपको इस फॉर्म को फिल करना होगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की ये ऑफिशियल वेबसाइट है जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और नीचे आएंगे तो दोस्तों जो भी आपका यहाँ पर लेटेस्ट एडवर्टाइजमेंट या फिर आपका रिक्रूटमेंट जारी कर दिया गया होगा उसकी डिटेल आप देख पाएंगे। साथ ही आपका जो भी नोटिफिकेशन है आपको अच्छे से रीड आउट करना है, चेकआउट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना होगा और आने के बाद अब आपको यहाँ पर मिल जाएगा सबमिट ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। अब जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो यहाँ पर एक्सटर्नल आपका वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आप इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपका जो मोबाइल फ़ोन है आप उसे रोटेट साइड में कर लेंगे और उसके बाद आपको डेस्कटॉप साइड में करना होगा। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, जैसा कि यहाँ पर आप कंप्यूटर में देख पाते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं आपके यहाँ पर जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट दी गई है उसे आप चेकआउट कर सकते हैं और उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा लॉगिन का ऑप्शन और रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन। तो अगर आपने पहले से ही आवेदन किया हुआ है तो आपको लॉगिन आईडी और आपका पासवर्ड फिल करना है, उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर आना है। आने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने इसका जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा, जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। उसके बाद आपके यहाँ पर जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको देनी होगी। तो सबसे पहले जो भी आपका यहाँ पर कैंडिडेट का फुल नेम है वो आपको फिल करना है। तो आपका जो भी टेंथ की मार्कशीट है उसके अकॉर्डिंग आपका नेम मेंशन आप करेंगे। उसके बाद आपका जो भी कंफर्म कैंडिडेट का फुल नेम है फिर से आपको कंफर्म करना होगा और यहाँ पर आपका जो भी टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है वो आपको फिल करना होगा और फिर से आपका मोबाइल नंबर आपको कंफर्म करना होगा। कंफर्म करने के बाद जो भी आपका यहाँ पर एक्टिव और वैलिड ईमेल आईडी है वही ईमेल आईडी आपको फिल करनी है। उसके बाद आपका जो भी ईमेल आईडी है वो आपको फिल करना है। फिर से आपका ईमेल आईडी आपको कंफर्म करने के बाद जो भी आपका यहाँ पर अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है अगर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अदरवाइज आप इस ऑप्शन को ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद आप इस सिक्योरिटी कोड को एंटर करने के बाद आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद आप देख पाएंगे आपके सामने जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे एक कंफर्मेशन लिंक ओपन हो जाएगा जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं, अच्छे से आप रीड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपसे कहा गया है कि जो भी आपने जानकारी फिलअप की है आपको एक बार अच्छे से रीड आउट करना है, उसे चेकआउट करना है। अगर आपको लगता है कि सारी जानकारी आपने अच्छे से फिलअप की है तो आपको ओके पर क्लिक करना है। अगर आपको डाउट है तो आपको कैंसिल पर क्लिक करके उसे आपको एडिट करना होगा।
अब उसके बाद आप देख पाएंगे आपका यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन है वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपका सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद आपकी ईमेल आईडी पर आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका जो पासवर्ड है आपको सेंड हो जाएगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा लॉगिन का ऑप्शन। तो यहाँ पर आपका जो भी यूज़र आईडी या फिर आपका ईमेल आईडी है वो आपको फिल करना है। उसके बाद आपका जो भी पासवर्ड है आपको फिल करने के बाद आप इस सिक्योरिटी कोड को एंटर करेंगे। उसके बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद दोस्तों जैसे यहाँ पर आप लॉगिन करके आ जाते हैं, उसके बाद आपका जो पासवर्ड है आपको यहाँ पर अपडेट करना होगा। तो यहाँ पर आपका जो भी करंट पासवर्ड है वो आपको फिल करना होगा। तो जो भी आपकी ईमेल आईडी पर आपको ओल्ड पासवर्ड सेंड किया गया है आप उसी पासवर्ड को यहाँ पर फिल करेंगे और फिल करने के बाद अब आपको एक न्यू पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर आपसे कहा गया है कि जो भी आपके यहाँ पर पासवर्ड की जो लेंथ है एट कैरेक्टर से लेके आपको सोलह कैरेक्टर के बीच में जो भी आपका पासवर्ड है आपको क्रिएट करना है और जो भी पासवर्ड आपने क्रिएट किया है फिर से आपको कंफर्म करना होगा। कंफर्म करने के बाद आप इस सिक्योरिटी कोड को एंटर करेंगे। उसके बाद आपको अपडेट पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी फोटो और सिग्नेचर से रिलेटेड आपकी जो भी जानकारी है आपको अच्छे से चेकआउट करनी है। कितनी सेंटीमीटर में आपका जो फोटोग्राफ और आपका जो सिग्नेचर है आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। उस डॉक्यूमेंट की डिटेल आपको यहाँ पर दी गई है जिसे आपको अच्छे से रिवाइज करना होगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप देख पाएंगे जो भी यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन की डिटेल होगी वो आपको फिल करनी होगी। अब उसके बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा न्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपकी जो भी जानकारी है आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। तो सबसे पहले आपका जो भी पोस्ट है आपको यहाँ पर चूज़ करना है। आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वही पोस्ट आपको चूज़ करना होगा, यहाँ पर आपको चूज़ करना है। उसके बाद आपका जो भी यहाँ पर डिसिप्लिन है वो आपको सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इनमें से आपकी जो भी डिसिप्लिन है उसकी डिटेल आपको देनी होगी। और उसके बाद आपसे यहाँ पर कहा गया है कि दोस्तों क्या आपके पास यहाँ पर सी ई पी टी एम के अनुसार एडवर्टाइजमेंट के अनुसार जो भी आपके यहाँ पर योग्यता है अगर वो पूरी करती है तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। और उसके बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपसे यहाँ पर कहा गया है कि अगर आपने बी टेक एम एस सी वगैरह अगर आपने कर रखी है तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा जो भी इनमें से आपकी डिटेल है। तो अगर आपने पास आउट कर रखी है तो आपको पासवर्ड सेलेक्ट करनी है। अगर आप अपेयरिंग में हैं, पर्सिंग है तो आपको पर्सिंग सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो भी डिग्री का नेम है वो आपको सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इनमें से आपने जो भी डिग्री प्राप्त कर रखी है उसकी डिटेल आपको फिल करनी है। उसके बाद आपकी जो डिग्री है वो आपकी कब कंप्लीट हुई है उसकी डेट, मंथ और ईयर की आपकी जानकारी देनी होगी। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपको नो पर क्लिक करना होगा और नो पर क्लिक करेंगे तो ये जो आपका ऑप्शन है ये आपका डिसेबल हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली अपना कैटेगरी चूज़ करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर पाएंगे इनमें से आपका जो भी कैटेगरी है। उसके बाद आपका जो भी कैटेगरी का सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको फिल करना होगा और जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपका कब इशू हुआ है उसकी डेट आपको मेंशन करनी होगी। इस तरह से अपनी डेट को आपको चूज़ करनी है और उसके बाद आपका जो भी ईयर है वो आपको सेलेक्ट करना है।
सेलेक्ट करने के बाद अब आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद अगर आप डिसेबिलिटी पर्सन हैं तो आप येस कर सकते हैं, नहीं है तो आपको नो पर क्लिक करना होगा। अगर आप येस करते हैं तो जो भी आपका टाइप ऑफ डिसेबिलिटी है वो आपको देना होगा, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप नो करते हैं तो ये जो आपका ऑप्शन है ये आपका ब्लैंक हो जाएगा। अब उसके बाद आपसे कहा गया है कि अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो आपको येस करना होगा। अगर आप येस करते हैं तो जो भी आपका कम्युनिटी है आपको यहाँ पर चूज़ करना है, यानी कि माइनॉरिटी कम्युनिटी में जो भी आपके यहाँ पर डिटेल होगी उसकी डिटेल आपको फिल करनी होगी। उसके बाद आपसे कहा गया है कि अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपको येस करना होगा। अगर आप येस करते हैं तो जो भी आपकी ज्वाइनिंग की डेट होगी वो आपको फिल करनी होगी और कब आप यहाँ पर डिस्चार्ज हुए हैं उसकी भी डेट आपको मेंशन करनी होगी। अगर आप नो करते हैं तो ये जानकारी आपकी डिसेबल हो जाएंगी। अब उसके बाद आपको फिर से नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे कहा गया है कि अगर आप किसी भी डिफेंस सर्विसेज के पर्सनल है तो आपको येस करना होगा, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करेंगे। आपने इंटरनेशनल खेल रखा है या फिर आपने नेशनल किया हुआ है या फिर आपका नेशनल स्पोर्ट है, उसकी जानकारी आपको देनी होगी। अगर आप नो करेंगे तो ये ऑप्शन आपका ब्लैंक हो जाएगा। अब उसके बाद आपसे कहा गया है कि क्या आप यहाँ पर जम्मू कश्मीर के व्यक्ति हैं, अगर आप रह रहे हैं तो यहाँ पर आपको येस करना होगा, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे कहा गया है कि अगर आप यहाँ पर डाइवर्स पर्सन हैं, वुमेन हैं तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं येस या नो में, तो इसकी जानकारी आपको देनी होगी। अगर आप स्पोर्ट पर्सन हैं तो आप उसकी भी जानकारी दे सकते हैं येस या नो में, तो ये जानकारी आपको देनी होगी। अगर आप येस करते हैं तो जो भी आपका स्पोर्ट का नेम होगा वो आपको चूज़ करना होगा। उसके बाद आपका जो भी स्पोर्ट का लेवल है वो आपको सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब उसके बाद आपसे कहा गया है कि अगर आप किसी भी गवर्नमेंट के सर्वेंट है तो आपको येस करना होगा, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करेंगे। अगर आप येस करते हैं तो जो भी आपकी जानकारी होगी वो आपको फिल करनी होगी। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद अब आपसे यहाँ पर कहा गया है कि जो भी आपकी आइडेंटिटी प्रूफ है वो आपको देनी होगी, यानी कि आपके पास आधार कार्ड है तो आप उसकी जानकारी मेंशन करेंगे, ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, वोटर आईडी है, जो भी है आपके पास उसकी जानकारी आपको मेंशन करनी होगी। तो जो भी आपने आईडी सेलेक्ट किया होगा उसका नंबर आपको फिल करना होगा और नेशनलिटी आपका ऑटोमेटिक इंडियन ही सेलेक्ट रहेगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपसे यहाँ पर कहा गया है कि अगर आपकी बॉडी पर कहीं पर भी कोई निशान है, मार्क है तो आप उसकी एंट्री कर सकते हैं, अदरवाइज आपको यहाँ पर नो मार्क की एंट्री कर देनी होगी। उसके बाद आपको नीचे आना है और आपसे यहाँ पर शारीरिक जो आपकी फिजिकली मेजरमेंट की डिटेल है वो आपसे मांगी गई है, तो आपका जो भी हाइट है वो आपको फिल करना होगा। उसके बाद आपका जो भी फिजिकल जो आपका वेट होता है वो आपको देना होगा। और आपसे यहाँ पर कहा गया है कि जो भी आपके यहाँ पर एग्जामिनेशन की डिटेल होगी वो आपको फिल करनी होगी। यहाँ पर आपका जो भी एग्जामिनेशन सेंटर है वो आपको फिल करना होगा। तो कहाँ पर अपना एग्जामिनेशन सेंटर आप लेना चाहते हैं आप उसकी जानकारी को मेंशन करेंगे। सेम इसी तरह से आपको सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है और इसी तरह से आपको थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग अपना ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब उसके बाद आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको फिल करना होगा। तो सबसे पहले आपका डेट ऑफ बर्थ का दिन आपको चूज़ करना है, उसके बाद अपना मंथ आपको चूज़ करना है और आपका जो भी ईयर है वो ईयर आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपका जो भी ओवरऑल जो आपका परसेंटेज होगा एज का वो आपके सामने काउंट होकर शो हो जाएगा। और यहाँ पर आपसे कहा गया है कि जो भी अपना डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर फिलअप करेंगे वो आपके टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही आपका यहाँ पर मेल होना चाहिए। उसके बाद आपसे कहा गया है कि जो भी आपका जेंडर है, आप मेल है या फीमेल है, आपको यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद आपका जो भी फादर का नेम है वो आपको फिल करना होगा और आपका जो भी मदर का नेम है वो आपको फिल करना है।
फिल करने के बाद जो भी आपकी कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस की डिटेल होगी वो आपको फिल करनी होगी। तो यहाँ पर आपका जो भी एड्रेस लाइन फर्स्ट सेकंड में जो भी आपका कंप्लीट एड्रेस है आप उसकी जानकारी मेंशन करेंगे और उसके बाद आपका जो भी सिटी का नेम है वो आपको फिल करना होगा। फिल करने के बाद जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट का नेम है वो आपको देना है और जो भी आपका स्टेट है आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वही स्टेट आपको चूज़ करना होगा। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपका पिन कोड नंबर आपको फिल करना है और फिल करने के बाद आपसे यहाँ पर कहा गया है कि अगर आपका करोस्पॉन्डेंस एड्रेस और आपका परमानेंट एड्रेस सेम है आपको यहाँ पर सेम एज पर क्लिक कर देना होगा और उसके बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं जो भी जानकारी आपने अच्छे से फिलअप की है आपको अच्छे से रीड आउट करना है, चेकआउट करना है और आपका जो भी यहाँ पर एग्जामिनेशन से रिलेटेड आपकी जो भी जानकारी है इसे आपको येस पर क्लिक करना होगा। येस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए ये जो आपका यहाँ पर फीस है वो आपका यहाँ पर एग्जाम पेड आपका रहेगा, यानी कि कोई भी फॉर्म फीस आपको पे नहीं करनी है। अगर आप जनरल से आते हैं तो जो भी आपका यहाँ पर अमाउंट होगा वो आपको शो हो जाएगा। उसके बाद आपकी सारी डिटेल आपको अच्छे से चेकआउट करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा वैलिडेट your detail का ऑप्शन, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको सेवन नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। अब उसके बाद आपका जो भी यहाँ पर क्वालिफिकेशन है उसकी डिटेल आपको देनी होगी। तो सबसे पहले आपकी टेंथ की डिटेल आपको फिल करनी है। तो यहाँ पर आपका जो भी टेंथ का रोल नंबर है वो आपको फिल करना होगा और जो भी आपका टेंथ का इंस्टीट्यूट का नेम या फिर आपका बोर्ड का नेम है वो आपको फिल करना है और जो भी आपका टेंथ का पासिंग ईयर है वो डेट ऑफ पासिंग आपको देना होगा। तो यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं। इस तरह से अपना मंथ आपको सिलेक्ट करना है और आपका जो भी ईयर है वो ईयर आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपका जो भी यहाँ पर ऑब्टेन मार्क है वो आपको फिल करना होगा और अगर आपकी सी जी पी मार्क है तो आपको सी जी पी मार्क आपको फिल करना होगा। उसके बाद आपका जो भी मैक्सिमम मार्क है वो आपको फिल करना होगा और दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी टोटल परसेंटेज है आप उसकी एंट्री करेंगे। एंट्री करने के बाद अब आपका जो भी आईटीआई का डिटेल है वो आपको फिल करना होगा। तो सबसे पहले आपका जो भी यहाँ पर सब्जेक्ट है उसकी एंट्री आपको करनी होगी। उसके बाद आपका जो भी आईटीआई का जो आपका रोल नंबर है वो आपको फिल करना है। आपका आईटीआई का बोर्ड का नेम आपको देना है और जो भी आपकी आईटीआई की ड्यूरेशन है वो आपकी एक साल की है या फिर आपने दो साल में की है तो उसकी भी एंट्री आपको करनी होगी। उसके बाद आपका जो भी आईटीआई का पासिंग ईयर है वो डेट ऑफ पासिंग आपको सिलेक्ट करना होगा और जो भी आपका यहाँ पर आईटीआई का ऑब्टेन मार्क है वो आपको फिल करना है। अगर आपके आईटीआई में सीजीपी मार्क है तो आपको सीजीपी मार्क की एंट्री करनी होगी। उसके बाद आपका जो भी आईटीआई का मैक्सिमम मार्क है आप उसकी एंट्री करेंगे और आपका जो भी आईटीआई का परसेंटेज है आप उसकी एंट्री करेंगे। एंट्री करने के बाद जो भी आपका यहाँ पर एनटीसी का जो सर्टिफिकेट है वो आपको चूज़ करना होगा। तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे और सेम इसी तरह से आपका एनटीसी का रोल नंबर आपको फिल करना है, आपका बोर्ड का नेम आपको फिल करना है। उसके बाद आपका जो भी ड्यूरेशन है वो आपको देना होगा और उसके बाद आपका डेट ऑफ पासिंग और आपका जो भी मार्क ऑब्टेन है वो आपको फिल करना है। फिल करने के बाद अब आपका मैक्सिमम मार्क आपको फिल करना है और आपका जो भी टोटल परसेंटेज है आप उसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो उसकी भी डिटेल आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप उसकी एंट्री करेंगे। एंट्री करने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे आना है। अगर आपके पास एडिशनल क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी भी एंट्री कर सकते हैं। तो आपका जो भी क्वालिफिकेशन होगा उसकी एंट्री आपको करनी होगी। आपका स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप पास आउट है तो आपको पास सेलेक्ट करना है। अगर आप अपेयरिंग है तो आपको पर्सिंग सेलेक्ट करना होगा।
उसके बाद आपका जो भी कोर्स का नेम होगा वो आपको फिल करना होगा और जो भी आपका इंस्टीट्यूट या फिर आपका बोर्ड का नेम है वो आपको फिल करना होगा। और आपका जो भी यहाँ पर डेट ऑफ पासिंग है उसकी एंट्री आपको करनी होगी। एंट्री करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा वैलिडेट your detail का ऑप्शन, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको सेवन नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी पोस्ट का प्रेफरेंस होगा वो आपको चूज़ करना होगा। तो इन सभी प्रेफरेंस को आपको चूज़ करना है, इन सभी को ही आपको सेलेक्ट करना होगा। इस तरह से यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। सभी को आपको सेलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर वैलिडेट your detail पर क्लिक करने के बाद सेवन नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना होगा। अब आपके यहाँ पर जो फोटो और सिग्नेचर है आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। तो जो भी आपका स्कैन किया हुआ आपका फोटोग्राफ है वो आपका जेपीजी फॉर्मेट में आपको यहाँ पर अपलोड करना है और जो आपकी फाइल की साइज़ है पंद्रह के बी से लेकर चालीस के बी के बीच में आपको यहाँ पर अपलोड करनी होगी। तो आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका जो भी फोटोग्राफ है आप उसे अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद अब आपका जो सिग्नेचर है आप उसे अपलोड करेंगे और आपका जो भी यहाँ पर टेंथ की मार्कशीट है आप उसे अपलोड करेंगे। तो आपको एज प्रूफ के तौर पर जो भी आपकी टेंथ की मार्कशीट है आप उसे भी अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो भी I T I का एन टी सी सर्टिफिकेट है आप उसे अपलोड करेंगे और आपका जो भी एन एस सी सर्टिफिकेट है आप उसे अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद आपका जो मिनिमम एक साल का जो आपका सर्टिफिकेट होगा वो आपको अपलोड करना होगा और उसके बाद आप इस सिक्योरिटी कोड को एंटर करने के बाद सेवन नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे। अब उसके बाद दोस्तों ये आपसे फिर से कह रहा है कि क्या आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया है वो आपका यहाँ पर सही है। अगर आपको लगता है कि सही है तो आपको ओके पर क्लिक करना होगा। अब आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने जो आपका एप्लीकेशन का प्रीव्यू है वो प्रीव्यू ऑप्शन ओपन हो जाएगा, जहाँ पर फिर जो डिटेल है आप उसे चेकआउट कर पाएंगे। उसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद जो भी आपका फोटो होगा आपको आई कन्फर्म करना होगा। उसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी यहाँ पर सिक्योरिटी है उसे आपको फिल करना होगा। तो फिर से आपको I agree पर क्लिक करना होगा और I agree पर क्लिक करने के बाद आप इस सिक्योरिटी कोड को एंटर करेंगे और फिर से अपना जो सिग्नेचर है आपको यहाँ पर कन्फर्म करना होगा। कन्फर्म करने के बाद अब आपको फाइनल सबमिट पर क्लिक करना होगा। अब उसके बाद आपके सामने फाइनल जो आपका लिंक है वो ओपन हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको फाइनल ऑप्शन दिया जाता है कि अगर अपनी जानकारी को आप एडिट करना चाहते हैं, मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप उसे कर सकते हैं कैंसिल पर क्लिक करने के बाद। अदरवाइज यहाँ पर आप ओके पर क्लिक करेंगे। सो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपका जो एप्लीकेशन है वो फाइनली सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। आपका यहाँ पर जो एप्लीकेशन नंबर है वो आपका जनरेट हो जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है प्रिंट एप्लीकेशन का फॉर्म। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और आपका जो भी एप्लीकेशन है आप उसे प्रिंट करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आप जो है अपना एप्लीकेशन Form Fillup कर सकते हैं और इसे आप फाइनल सबमिट कर सकते हैं। अगर आपका पेमेंट लगता है तो जो भी आपका पेमेंट होगा वो आपको कंफर्म करना होगा, उसके बाद ही अपना जो एप्लीकेशन है आप उसे प्रिंट कर पाएंगे। तो इस वीडियो में मैंने सारी जानकारी आपको प्रोवाइड कर दी है कि किस तरह से आपको डीआरडीओ का जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आपको फिल करना होगा बिना किसी परेशानी और मिस्टेक के। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको पसंद आया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।